बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Dear viewers, know the universe part 18। आप जानते हैं कि इस सीरीज़ में मैं बेशुमार क्वेश्चंस लेकर आता हूँ जो हमारे यूनिवर्स के से कंसर्न्ड हैं और उनके मैं जवाब देता हूँ। आज भी इसी तरह कुछ क्वेश्चंस लेकर आया हूँ। सबसे पहला सवाल ये कि फ्रिज के अंदर जो चीज़ें पड़ी होती हैं वो ठंडी क्यों रहती हैं, फ्रेश क्यों रहती हैं? देखिए, उसका उसूल ये है कि जब भी टेम्परेचर कम होगा, लो होगा ना, तो जो केमिकल डीकम्पोजिशन है और माइक्रोबियल डीकम्पोजिशन है वो कम हो जाएगी, वो रुक जाएगी, जिसकी वजह से फ्रिज में जो चीज़ें हैं वो बिल्कुल ठंडी और फ्रेश रहती हैं। इसका मतलब है कि एक्चुअली जो चीज़ें जब ख़राब होती हैं, इसका मतलब है कि जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं उन्होंने अपना काम असर करना शुरू कर दिया है। लो टेम्परेचर पे वो असर ज़्यादा नहीं करती, इसलिए ज़्यादा देर तक, ज़्यादा दिनों तक चीज़ें जो है वो फ्रेश रहती हैं। दूसरा सवाल ये है कि हम ज़मीन की निस्बत अगर हम पानी के अंदर हम आवाज़ देंगे तो वो बहुत दूर तक जाती है, उसकी क्या वजह है? एक्चुअली आप जानते हैं कि हवा की मुख्तलिफ फ्रीक्वेंसीज होती हैं जो हवा में पैदा होती हैं, लेकिन जब हवा में आवाज़ सफ़र करती है ना, तो रास्ते में पहाड़ आते हैं, घर आते हैं, बिल्डिंग्स आती हैं, मार्केट्स आती हैं, बेशुमार चीज़ें आती हैं, ये सब चीज़ें मिलके रेजिस्टेंस पैदा करती हैं, तो लिहाजा हमारी आवाज़ दूर तक नहीं जाती। लेकिन पानी में जो है ना, इन साउंड वेव्स को बिल्कुल फ्री पैसेज मिलता है, लिहाजा पानी में जो आवाज़ है वो बहुत दूर तक जाती है। तीसरा क्वेश्चन ये है कि स्ट्रॉ कैसे काम करता है? आपको पता है कि अगर हमने बोतल वगैरह पीनी है ना, तो हम स्ट्रॉ मुंह में डाल के जब हम सक करते हैं तो पूरी की पूरी वो जो बोतल आहिस्ता आहिस्ता ऊपर हम जो है ना उसको खींचते हैं, पुल कर लेते हैं, तो कैसे पॉसिबल है, उसकी क्या रीज़न है? देखिए, जब हम स्ट्रॉ में मुंह लगाकर ऊपर की तरफ हम सांस खींचते हैं ना, तो हवा सक आउट हो जाती है और स्ट्रॉ के अंदर लो प्रेशर पैदा हो जाता है। बोतल का पानी उस खला को पूरा करने के लिए फिर तेजी से अंदर ऊपर की तरफ आता है, लिहाजा हम आराम से बोतल पी लेते हैं। नेक्स्ट ये है कि लोहे का कील पानी में डूबता है और पारे पर जो है वो तैरता है, आखिर उसकी वजह क्या है? देखें, अगर पानी के वजन वॉल्यूम में लोहे के कील के वॉल्यूम से ज़्यादा हो तो वो शायद तैरेगी, और अगर कम हो तो डूब जाएगी। लोहे के कील के वजन का वॉल्यूम ज़्यादा होता है और पानी का कम है तो वो डूब जाएगा। मगर मरकरी के वॉल्यूम का जो वजन है कील के वॉल्यूम के वजन से ज़्यादा होता है, क्योंकि उसकी डेंसिटी ज़्यादा है, लिहाजा वो तैरता है। अच्छा, अगला क्वेश्चन ये है कि कोई भी साइकिलिस्ट जब साइकिल चलाना शुरू करता है तो शुरू में बहुत ज़ोर लगाता है, लेकिन बाद में नॉर्मल हो जाता है, उसकी क्या वजह है?
उसकी एक्चुअली वजह यह है कि लॉ ऑफ इनर्शिया के मुताबिक एक्चुअली जो साइकिल है उसकी और ज़मीन, ये दोनों एक दूसरे को पुश कर रहे होते हैं। साइकिलिस्ट को सबसे पहले इन दोनों ताकत को कवर अप करना है, उसको उस, उसको डोमिनेंट होना है, उसको ऊपर अब हावी हो के फिर उसने आगे जो है ना अपनी ताकत और लगानी है। तो लिहाजा पहले वो इतनी ताकत लगाता है कि जो साइकिल ताकत ज़मीन की तरफ लगा रहा है और ज़मीन उसको ऊपर की तरफ पुश कर रही है, दोनों को पहले वो उस पर डोमिनेंट हो, कवर करे और फिर वो और वो ज़्यादा लगाता है तो पानी जो है एक्स्ट्रा फोर्स के साथ तो साइकिल उसको चलाना पड़ती है। लिहाजा शुरू में उसको ताकत ज़्यादा लगानी पड़ती है, लेकिन जब जैसे वो अपना रवा हो जाता है तो उसके बाद वो फिर रूटीन में चीज़ शुरू हो जाती है। अच्छा, अगला क्वेश्चन ये है कि लाश पानी पर क्यों तैरती है? देखिए, लाश के नीचे के जो पानी का वजन है ना वो जिस्म से ज़्यादा होता है, लिहाजा लाश जो है वो तैरती है। और इसी से मिलता जुलता एक और क्वेश्चन ये है कि गोल शय आसानी से रोल क्यों होती है? देखिए, गोल होने की वजह से कोई भी शय उसकी और जो सड़क के दरमियान जो फ्रिक्शन है वो काफ़ी कम हो जाती है, क्योंकि उसकी वो गोल है, राउंड है, तो उसकी फ्रिक्शन और सड़क के साथ हो रही है वो ज़्यादा नहीं है, लिहाजा वो आसानी से रोल होगी। अगर उसके कॉर्नर बने होंगे तो वो रेजिस्टेंस ज़्यादा आ जाएगी। जैसे आपने देखा कि हम पेच है, पेचकस के साथ हम उसको खेल खोलते हैं, रैच के साथ खोलते हैं, या प्लास के साथ जब हम किसी चीज़ को पकड़ते हैं तो वही उसके अंदर कॉर्नर बने होते हैं जिसकी वजह से रेजिस्टेंस ज़्यादा होती है। हम कोई भी चीज़ खोलनी, कसनी, बंद करनी, वो सब आसानी से हम कर लेते हैं। तो गोल चीज़ में ऐसा जो है ना पॉसिबल नहीं होता, लिहाजा उसकी फ्रिक्शन बहुत कम होती है और आसानी से रोल हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, खराब अंडा पानी पर क्यों तैरता है? देखिए, याद रखिए, खराब अंडे का मतलब है खराब अंडे में गैसें पैदा हो रही हैं। गैस जब पैदा होगी तो उसको लाइट वेट कर देगी, लिहाजा अंडा पानी में तैरेगा। स्टील के जग में ठंडा पानी हो तो आपने देखा कि स्टील के जग के बाहर जिस जिस हद तक लेवल तक पानी होता है ना ठंडा, वहां तक पानी के कतरे बाहर नजर आते हैं। ये इसकी क्या वजह है? देखिए, हवा में छोटे छोटे वाटर ड्रॉप्स होते हैं। जब भी हवा ठंडे पानी जग की दीवार से टकराती है ना, तो ये ड्रॉप्स ठंडे होकर कंडेंस होकर पानी के कतरे बन जाते हैं। और शबनम के जो कतरे सुबह सुबह आपको नजर आएंगे घास पर, दरख्तों पर, पत्तों पर, ये उसकी वजह भी यही होती है, क्योंकि जब ठंडक से वो टकराएंगे तो ड्रॉप्स की शक्ल बन जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि जो खला बाजू का लिबास है वो किस चीज़ का बना होता है? आ, खला बाजू का लिबास शीशे के धागों रेशों से बनता है और उसकी जो मालियत होती है वो करोड़ों में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, फॉग कैसे बनती है? देखिए, हवा में मौजूद जो मॉइस्चर है, इस मॉइस्चर को लो टेम्परेचर जो है वो कंडेंस करेगा, जिससे फॉग बनती है। तो ये हैवी होती है और और फ्लोट करती रहती है, हमें वो चीज़ नज़र आती है कि ये फॉग बनी हुई है। असल में लो टेम्परेचर की वजह से जो हवा के अंदर जो वाटर ड्रॉप्स हैं वो कंडेंस हो गए हैं, ये फॉग है। और नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि घड़े में पानी ठंडा क्यों रहता है? देखिए, पानी की जब भी इवेपोरेशन होगी वो ठंडा होगा, तो पानी से इवेपोरेशन की जो हीट है वो खारिज होती रहती है, क्योंकि पानी के जो घड़ा है उसमें पोर बने हुए हैं, उन पोर की वजह से कंटिन्यूसली इवेपोरेशन होती रहती है, हीट खारिज होती रहती है, लिहाजा घड़े का पानी ठंडा रहता है। और लास्ट क्वेश्चन है, आईफोन का मतलब क्या है? आई का मतलब इंटरनेट है। ठीक है, thank you very much, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।